कैसे जानें कि जिस व्यक्ति के साथ हम हैं, वही हमारे लिए सही है। एक बार की बात है, शंकरन पिल्लाई अपने परिवार के साथ डिनर कर रहा था। जब हर कोई डिनर के लिए बैठ गया, तो उसने खड़े होकर घोशना की, मैं लूसी से शादी करने वाला हूँ, जो सड़क के उस पार रहती है। उमीद है उसका नाम ये नहीं है। फिर उसके पिता ने कहा क्या तुम लूसी से शादी करोगे उसके पास कुछ नहीं है वो बिल्कुल आवारा है तुम लूसी से शादी करने जा रहे हो मा ने कहा क्या तुम लूसी से शादी करने वाले हो अंकल अंकल लोग हमेशा इस तरह के मामलों में नाग गुसाते हैं अंकल ने कहा क्या तुम लूसी से शादी करोगे उसके बाल देखें वो नकली लगते हैं चाची बोली क्या तुम लूसी से शादी करने वाले हैं वो हमेशा रंगी पुती रहती है, तुम उस रंगी पुती औरत से शादी करोगे। छोटा सा लड़का है, उसका भतिजा भी पीछे ने रहा, आप लूसी से शादी करेंगे, उसे तो क्रिकेट खेलना भी नहीं आता, आप उससे कैसे शादी कर सकते हैं। शंकरन पिल्ले अपने बात पर अड़ा रहा और बोला, हाँ मैं लूसी से शादी करने वाला हूँ, हर किसी ने एक साथ पूछा, क्यों? वो बोला, क्योंकि उसका कोई परिवार नहीं है, वहाँ लड़ने के लिए धेर सारी राय नहीं होंगी। तो सही व्यक्ति कौन है? मैं आपके जीवन से सारा रोमांस निकालना नहीं चाहता। मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि इस धर्ती पर कोई सही व्यक्ति नहीं है। अगर आप किसी चीज में अपना दिल लगा दें, तो वो चीज बढ़िया हो सकती है। क्या यही सही चीज है? कोई सही चीज नहीं है। किसी ने कभी कोई सही व्यक्ति नहीं पाया है। अगर आप इस तरह की अवास्तविक मानसिक्ता में पढ़ते हैं, कि मैंने सही व्यक्ति पा लिया है। तो आप जल्दी निराश होने वाले। आपको समझना चाहिए कि कोई सही व्यक्ति नहीं है पहली चीज है ये देखना कि क्या मैं सही व्यक्ति हूँ? क्या मैं सही व्यक्ति हूँ? इस धर्ती पर कोई सही व्यक्ति नहीं है अगर आप समझते हैं, कि आपके पास अपनी बकवास है, उनके पास उनकी बकवास है, हम बकवास को बकवास एडजस्ट करके जीवन बिता सकते हैं हमें समझना चाहिए कि रिष्टे अलग-अलग जरूरतों के लिए बनाये जाते हैं शारेरिक जरूरते होती हैं, मानसिक जरूरते होती हैं, भावनात्मक जरूरते होती हैं, शायद सामाजिक जरूरते हों, शायद आर्थिक जरूरते हों, कई तरह की जरूरते हैं. तो जब आप इतनी सारी जरूरतों के साथ किसी के पास जाते हैं तो आप एक भिखारी की तरह जाते हैं और भिखारी चुन नहीं सकता अगर आप वास्तव में इस दुनिया में चुनाव करना चाहते हैं तो सबसे पहली और महत्वपून चीज यह है कि आप खुद को ऐसी स्थिती में लाएं, जहां आपका जीवन का अनुभव अपने आप सुखद हो, आप खुद अद्बुत हो, अब देखते हैं कि इसकी और क्या खिचता है अगर आप बाकई अद्बुत हैं, तो चीजें हर तरह से आपके लिए आसान होगे कैरियर, शादी, रिष्टों के मामले में आपके साथ सबसे अच्छा होगा क्योंकि आपने खुद को इस तरह बनाया है, किसी और के उपर महनत करके उसे ठीक करने की बजाए अगर आप खुद पर महनत करें और खुद को अध्बुत बनाये कि हर कोई आपके साथ होना चाहे, फिर चुनाव हो सकता है और ये चीज अमेरिका से आई है कि कहीं कोई सोलमेट होता है भगवान ने एक व्यक्ति को बनाया है सिर्फ आपके लिए मगर इन दिनों हर दो सालों में वे एक और व्यक्ति बना देते हैं साफ है कि भगवान आपके साथ बहुत सी गलतियां कर रहे है शरीर को साथी की जरूरत होती है, समझ में आता है हो सकता है कि मानसिक स्तर पर भी आपको साथी की जरूरत हो भावनात्मक स्तर पर आपको साथी की जरुवत हो, मगर सोल को साथी की जरुवत नहीं है, नहीं कोई व्यक्ति खास आपके लिए बनाया गया है, ठीक है? ये श्रिष्टी हर तरह के अनोखे मूर्ख बनाती है, अगर आप समझ लें कि आप एक तरह के मूर्ख हैं और बाकी लोग दूसरी तरह के, तो आप उनकी बगवास को समझ सकेंगे, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास भी अपनी बगवास है, अगर आपको लगता है कि आप परफेक्ट हैं और भगवान ने कहीं पर किसी और व्यक्ति को भी परफेक्ट बनाया है तो आप तबाही की और बढ़ रहें ऐसी कोई चीज नहीं होती आज भी 5000 सालों के बाद भी लोग सबसे महान प्रेमी के रूप में कृष्ण की पूजा करते हैं मगर उनकी पत्नियां उनसे बड़ी नाखुश थी हाँ तो आपको कोई परफेक्ट वेक्टी नहीं मिलने वाला अगर आप जुडाओ की गहरी भावना रखें तो कुछ बढ़ियां हो सकता है आपके जुडाओ के कारण इसलिए नहीं कि दूसरा शक्स चांदार है नहीं चाहे आप किसी मूर्ख को ही चुन लें असल में ये जादा असान है अगर वे मूर्ख नहीं है तो वे आपके पास आएंगे ही क्यों नहीं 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 मैं बस शैतानी कर रहा हूँ तो चाहे आप किसी मूर्ख को चुन लें कोई फर्क नहीं पड़ता अगर आप खुद को शामिल करते हैं और रिष्टा बहुत खुबसूरत हो सकता है आप दुनिया के सबसे होशियार आदमी को चुन ले और तबाही हो सकती है तो एक दूजे के लिए जैसी फालतू बाते ना सूचे वास्तव में आप खुद से विप्रीज चुनते हैं जाएगा तो आप दो दिन भी उसे नहीं जिल पाएंगे मुझे बताइए अगर घर पर खीक आपकी तरह एक और शक्स हो तो क्या आप वहां रह पाएंगे आप खुश हैं कि वह अलग हैं यह बहुत बढ़िया है कि कोई आपकी तरह नहीं है है न इस धर्ती पर कोई आपकी तरह नहीं है आजमा कर देखिए कोई आपकी तरह नहीं है और यह अच्छा है समानता की तलाश मत किजे यह जरूरी नहीं है फरक एक आप आरण ही आप टैंगो कर पाते हैं वरना नहीं नहीं